हेलो एवरीवन, आज हम इन चार टॉपिक पे डिस्कस करेंगे।
पिछली क्लास में हमने देखा था जो लाइट होती है वो ड्यूअल नेचर की होती है, wave as well as particle. तो जो वेव थी उसके कुछ फिनोमिना थे, जैसे इंटरफेरेंस दिखाता है वो, डिफ्रैक्शन होता है, पोलराइजेशन होता है। सिमिलरली जो पार्टिकल नेचर के बारे में जिसने हमको बताया वो है photo electric effect, black body radiation, Compton effect. ठीक है, तो इसी को देख के साइंटिस्ट हुए डी ब्रॉगली, उन्होंने बताया जैसी लाइट का दो नेचर होते हैं वैसी जो मेरा मैटर होता है उसके भी दो नेचर होते हैं, wave as well as particle. तो उन्होंने एक हाइपोथेसिस दी इस बात को समझाने के लिए, उसने कहते हैं डी ब्रॉगली हाइपोथेसिस। उन्होंने कहा कोई भी जो मूविंग पार्टिकल होगा उसके वो क्या होगी, वो एसोसिएट करेगा वेव के साथ। It means every moving particle have a wave, every moving particle, every moving particle has a wave. और उन्होंने इस बात के लिए एक बताया, अगर कोई चीज़ के पास अगर क्या होता है वेव होती है तो उसके पास क्या होता है, लैम्डा प्रेजेंट होता है। लैम्डा मीन्स वेवलेंथ। और उस वेवलेंथ को बोला उन्होंने, वो वेवलेंथ इक्वल टू होगी किसकी, एच अपॉन पी, जहाँ एच है प्लांक्स कांस्टेंट और जो पी है वो क्या है हमारे पास मोमेंटम, जो पी इक्वल्स टू क्या होता है हमारे पे एम इंटू वी होता है। तो इस, इसको नाम सिर्फ हाइपोथेसिस इसलिए दिया क्योंकि इन्होंने इसका प्रूफ नहीं दिया था। तो कुछ साल बाद जो इन्हीं के साथ के काम करने वाले थे, मतलब स्कॉलर्स थे इनके साथ वाले, उन्होंने बताया, उनका नाम था एक था डेविसन एंड जर्मन। उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया और बताया कि जो ये वेवलेंथ उस टाइम पे डी ब्रॉगली जी ने दी थी, एक्सपेरिमेंट डी ब्रॉगली ने दिया था, सिमिलरली उस कुछ टाइम बाद जब उन्होंने इलेक्ट्रॉन के साथ किया तो सेम वेवलेंथ के साथ वैल्यू आ रही थी, जिस चीज़ के लिए इनको भी नोबेल प्राइज़ मिला और इनको भी नोबेल प्राइज़ मिला। इलेक्ट्रॉन के लिए, इलेक्ट्रॉन की हमें थोड़ा याद करनी होगी कि क्या वैल्यू होती है, मे बी वो पेपर में पूछ ले तो निकालते कैसे हैं। जो इलेक्ट्रॉन का जो मास होता है वो होता है 9.1 इंटू टेन की पावर थर्टी वन के जी, और जो उसकी वेलोसिटी होती है वो होती है टेन की पावर सिक्स मीटर पर सेकेंड। ठीक है, तो निकालेंगे कैसे, सिक्स पॉइंट सिक्स ये है एच की वैल्यू, लैम्डा निकाल रहे हैं सिक्स पॉइंट सिक्स लेके चलते हैं, थ्री टू भी होता है बट सिक्स पॉइंट सिक्स लेके चलते हैं कि thirty four upon nine point one into ten की power minus thirty one into ten की पावर सिक्स। इसको सॉल्व करेंगे, आएगा सेवन पॉइंट थ्री थ्री टेन की पावर माइनस टेन मीटर, अप्रॉक्स है ये, अप्रॉक्स आएगा, ठीक है। और माइनस टेन मीटर मतलब seven point three three angstrom. तो ये क्या होगा, हमारे इलेक्ट्रॉन की अप्रॉक्स वेवलेंथ होगी, क्योंकि इलेक्ट्रॉन हमने पढ़ा था कि इलेक्ट्रॉन क्या होता है, एक पार्टिकल होता है। तो जो पार्टिकल होता है वो क्या करता है, वेवलेंथ भी शो करता है। अगर कोई, कोई भी चीज़, कोई, कोई भी अगर एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है कि जो हमारे पास जो पेन है, कॉपी या फिर जो हम भी हैं, तो वहाँ पे भी तो हम मूव कर रहे हैं तो वहाँ पे हमारी वेव क्यों नहीं दिखती है? तो वेव सिर्फ उन चीज़ों की दिखती है जिनका, जिनका लैम्डा क्या होता है, ज़्यादा होता है, मतलब जिनकी वेवलेंथ क्या होगी, ज़्यादा होगी, उन्हीं की हमें वेव दिखेगी। जिसकी ये वैल्यू ज़्यादा आएगी, जिसकी लैम्डा की वैल्यू ज़्यादा होगी, सिर्फ उसी की हमें वेव दिखेगी। बाकी जिसकी लैम्डा की वैल्यू क्या होगी, कम होगी, उसकी वेव हमें नहीं दिखेगी, ठीक है। अगर हमें यही लैम्डा अगर काइनेटिक के टर्म में पूछा गया, मतलब के के टर्म में पूछा गया, in term of, term of kinetic energy, तो काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, हाफ एम वी स्क्वायर, ठीक है। अब क्या करते हैं, अ, नीचे भी एम वी से, मतलब इस एम वी को चेंज करते हैं, तो पी इक्वल्स टू क्या होता है, एम वी होता है, ठीक है, ठीक है। इसमें क्या करेंगे, इस के ई को मैं ई से डिनोट करती हूँ, हाफ, ऊपर भी एम इंटू कर देते हैं तो ये एम स्क्वायर हो जाएगा, नीचे भी एम स्क्वायर हो जाएगा, नीचे एम आ जाएगा, ठीक है। अब ये जब एम आ गया है तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, एम we square को लिख सकती हूँ पी स्क्वायर, तो ई बराबर P square by two M. तो यहाँ से पी की वैल्यू क्या आ जाएगी, P is equals to under root two M E. तो इस under root two M E को हम पुट करेंगे इस इक्वेशन में, तो लैम्डा is equals to क्या आ जाएगा, H over under root two M E. तो आपको ये भी बोल सकता है कि डी ब्रॉगली की equation in term of kinetic energy क्या होगी, तो वो ये होगी, ठीक है। एक क्वेश्चन है जो पिछली बार में आया हुआ है कि एक इलेक्ट्रॉन दे दिया हमको, एक अल्फा पार्टिकल दे दिया और एक प्रोटॉन दे दिया और कहा इन्हें अरेंज करो या फिर असेंडिंग ऑर्डर में, या मतलब बढ़ते हुए क्रम में, या फिर डिसेंडिंग ऑर्डर में, घटते हुए क्रम में। तो तुम ये लगाना है घटते हुए क्रम में या बढ़ते हुए क्रम में, किसी भी क्रम में लगाओ। किसके टर्म्स में? डी ब्रॉगली वेवलेंथ के टर्म्स में। डी ब्रॉगली वेवलेंथ के टर्म्स में आपको क्या करना है, इसको लगाना है। तो अभी हमने देखा जिसका मास जितना ज़्यादा होगा, जिसका मास जितना ज़्यादा होगा उसमें मतलब हम लोगों को क्या हो जाएगा, वो उसकी वेवलेंथ दिखेगी नहीं, मतलब उसकी वेवलेंथ क्या होगी, दिखेगी, उसकी वेवलेंथ उतनी कम आएगी। ठीक है, क्यों? क्योंकि जो वेवलेंथ होती है वो किस पे डिपेंड करती है, एच अपॉन टू एम पे, एच अपॉन एम वी पे। ठीक है, तो वेवलेंथ क्या है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो वो जो हमारा इलेक्ट्रॉन है, अल्फा पार्टिकल्स, इलेक्ट्रॉन हो गया, अल्फा पार्टिकल्स हो गया और एक प्रोटॉन हो गया। ठीक है, जो इलेक्ट्रॉन है उसका मास कितना होता है, लगभग one eight three seven A M U के बराबर होता है, लगभग होता है। ठीक है, ये पूरा नहीं कहेंगे। जो प्रोटॉन होता है उसका तो वन ए एम यू होता है, और जो हमारे पास जो, जो प्रोटॉन होता है उसका वन ए एम यू होता है, और जो अल्फा पार्टिकल्स होता है उस अल्फा पार्टिकल में क्या होते हैं, दो चार्ज तो होते हैं, और किसका वो होता है, न्यूक्लियस होता है हीलियम का, तो हीलियम प्लस टू चार्ज, तो इसका जो मास होता है वो जाएगा फोर ए एम यू। तो अभी देखा हमने जिसका जितना ज़्यादा मास होगा उसका लैम्डा क्या होगा, उतना ज़्यादा, मतलब उसका लैम्डा उतना ज़्यादा होगा, जिसका मास मतलब क्योंकि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है तो सबसे ज़्यादा लैम्डा किसका होगा, इलेक्ट्रॉन का सबसे ज़्यादा लैम्डा होगा। ठीक है, फिर किसका लैम्डा होगा, सबसे ज़्यादा लैम्डा फिर किसका होगा, प्रोटॉन का होगा, फिर किसका होगा, अल्फा पार्टिकल्स का होगा। जो क्या होता है लैम्डा, क्या होता है, lambda inversely proportional one upon M होता है। ठीक है, तो जिसका जितना ज़्यादा बड़ा क्या होगा लैम्डा होगा उसका उतनी कम मास होगा। तो मास सबसे कम किसका है, यहाँ पे मास सबसे कम है इलेक्ट्रॉन का, तो जिसका जितना कम मास होगा, मास होगा उतना ज़्यादा उसकी लैम्डा की वैल्यू आएगी, मतलब उतनी अच्छी वो वेव बना रहा होगा, मतलब उतना अच्छा वेव बना रहा होगा। तो इसी को प्रूफ किया था किसने, डेविसन और जर्मन ने, कि जो इलेक्ट्रॉन है वो क्या है, particle as well as wave nature show करता है। और उसने क्या दिया था, एक फॉर्मूला दिया था जो ये वेव लेंथ दी थी उसको डिफाइन करने के लिए। जो बोहर थे, बोहर के पोस्टुलेट्स को तो आपने पढ़े थे, बोहर की थ्योरी के कुछ क्या थे, ड्रॉबैक थे। जैसे आपने थॉम्सन की थ्योरी के पढ़े, रदरफोर्ड की पढ़ी, ऐसे कुछ ड्रॉबैक थे बोहर के भी। ये ड्रॉबैक तब सामने आ रहे थे जैसी जैसी क्या होती न्यू न्यू डिस्कवरीज हो रही थी, नए नए क्या आ रहे थे एक्सपेरिमेंट्स आ रहे थे। तो जो बोहर के पोस्टुलेट्स थे वो फेल, फेलियर, फेलियर तो नहीं कहेंगे किसी भी साइंटिस्ट के लिए, वो ड्रॉबैक्स थे। जैसे कि पहला था कि जो भी उसने पोस्टुलेट्स दिए थे वो सिर्फ सिंगल स्पीसीज के लिए थे, सिंगल, सिंगल इलेक्ट्रॉन स्पीसीज के लिए थे।
जो भी बातें कही थी उसने सिर्फ सिंगल इलेक्ट्रॉन्स के लिए कही थी। दूसरा, जो उसने स्पेक्ट्रल लाइंस दी थी वो वो सिर्फ उसने सिर्फ नॉर्मल स्पेक्ट्रल लाइंस दी थी, उसने ये नहीं कहा था कि जब इसमें magnetic field pass magnetic field pass कराऊँगी या फिर इलेक्ट्रिक फील्ड पास कराऊँगी तो क्या होगा। जब भी हम किसी भी इलेक्ट्रिक लाइन मतलब स्पेक्ट्रल लाइंस में मैग्नेटिक फील्ड पास कराते हैं तो ये स्प्लिट हो जाता है, टूट जाता है। तो वो इफेक्ट को बोहर समझा नहीं पाए थे। तो वो क्या था, did not explain, did not explain splitting of lines. Splitting of lines को थोड़ा याद रखना, टर्म्स क्या क्या होते हैं। पहला इफेक्ट एंड दूसरा इफेक्ट, एक होता है जीमन इफेक्ट और एक होता है स्टार्क इफेक्ट। जब स्पेक्ट्रल लाइंस में हम लोग क्या पास कराएँगे, मैग्नेटिक फील्ड पास कराएँगे, वो स्प्लिट हो जाती है, इसको बोलते हैं Zeeman effect due to magnetic field. और जब स्पेक्ट्रल लाइंस में हम इलेक्ट्रिक फील्ड पास कराएँगे, जो स्पेक्ट्रल लाइंस में हम जब इलेक्ट्रिक फील्ड पास कराएँगे तो वो क्या हो जाएगी, ब्रेक हो जाएगी, स्प्लिट हो जाएगी, तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग, स्टार्क इफेक्ट। ठीक है, इतना समझ में आया। तो ये क्या थे, इसके कुछ ड्रॉबैक्स थे। अब पढ़ेंगे हम हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल। हाइजेनबर्ग एक साइंटिस्ट हुए जिन्होंने कहा किसी भी इलेक्ट्रॉन का, मतलब कोई भी चीज़ जो होगा, मतलब जो बहुत छोटी से छोटी चीज़, अगर वो क्या कर रही है, मतलब कोई माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल अगर वो मूव कर रहा है तो एक साथ साइमल्टेनियसली हम उसकी पोजीशन और उसका मोमेंटम फाइंड आउट नहीं कर सकते हैं। तो क्या होगा, the position, position को डिनोट करते हैं हम एक्स से, the position and the momentum, momentum मतलब P, the position and the momentum of a microscopic, microscopic particle can not be, can not be determine, can not be determined exactly एग्जैक्टली और साइमल्टेन एग्जैक्टली साइमल्टेनियसली साइमन साइमल्टेनियसली मतलब एक साथ एक साथ हम क्या नहीं कर सकते, दोनों चीज़ नहीं निकाल सकते। क्या तो हम किसी एक बारे में पोजीशन निकाल पाएँगे या किसी एक बारे में मोमेंटम निकाल पाएँगे। तो उसके लिए उन्होंने क्या दिया, एक मैथमेटिकल टर्म दिया, एक्सप्रेशन दिया। वो कहा उन्होंने जो डेल्टा एक्स, डेल्टा एक्स मतलब कुछ एरर आ गया जब मैंने क्या निकाला, पोजीशन निकाल रही थी उस टाइम पे कुछ एरर आ गया, मल्टीप्लाई बाई जब मैं मोमेंटम निकाल रही थी उस टाइम पे कुछ एरर आ गया, वो क्या होगा, हमेशा ग्रेटर होगा किसके, एच ओवर फोर पाई के, जहाँ पे एच क्या होगा, प्लांक्स कांस्टेंट होगा। ठीक है, ये क्या था, मैथमेटिकल एक्सप्रेशन था किसका, हाइजेनबर्ग का। ठीक है, जहाँ पे कुछ मतलब ये क्या है, एरर डिटेक्ट इन एरर या uncertainty detect in in finding position and error detect in finding momentum, वो क्या होगा, डेल्टा पी होगा। ठीक है, अब इसको समझने के लिए क्या करते हैं, देखो आप, अगर बाय the way हम लोगों को किसी का किसी का मोमेंटम पता है, मतलब हम किस हमको किसी भी पार्टिकल का मास पता है ढंग से, उसी पार्टिकल का अगर हमको वेलोसिटी भी पता है, वेलोसिटी भी क्लियरली पता है, तो उसका मोमेंटम निकाल लेंगे। मतलब जो मोमेंटम, जब मतलब कोई भी एरर नहीं आएगा तो delta P equals to zero हो जाएगा। ठीक है, तो इसको इक्वेशन में रखते हैं, delta x into delta P is greater greater and equal to h over four pi. तो delta x h over four pi into delta P, delta P equals to zero, तो डेल्टा एक्स अपॉन जीरो जो किसके इक्वल टू हो जाएगा, इन्फानाइट के इक्वल टू हो जाएगा। मतलब अगर हमें किसी एक चीज़ का, किसी भी एक चीज़ का, यहाँ पे आप पोजीशन भी निकाल सकते हो, अगर आपको किसी भी एक चीज़ का बिल्कुल क्लियर पता है, एरर नहीं आ रहा है, तो दूसरे में कितना कितना एरर आ जाएगा, इन्फानाइट एरर आ जाएगा, जो डिटेक्ट करना इम्पॉसिबल होगा। और यहाँ पे आप डेल्टा एक्स भी निकाल सकते हैं। ठीक है, अब कुछ टर्म्स हैं, एक होता है ऑर्बिट, ये आज का लास्ट टॉपिक है, ऑर्बिट एंड ऑर्बिटल्स। थोड़ा सा डिफरेंस है ऑर्बिट्स एंड ऑर्बिटल में, कई बार पेपर में पूछ दिया जाता है। तो ऑर्बिट क्या होता है? ऑर्बिट होता है जहाँ इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करेंगे, electron, the position where the electron revolve. वहीं ऑर्बिटल्स क्या होते हैं? ऑर्बिटल्स होते हैं थ्री डी रीजन, कोई भी थ्री डी रीजन या फिर कोई स्पेस, न्यूक्लियस के चारों ओर का कोई सा भी स्पेस, कोई सा भी स्पेस जहाँ इलेक्ट्रॉन को पाए जाने की प्रोबेबिलिटी मैक्सिमम होगी, क्या होगी? मैक्सिमम होगी, उसे क्या बोलते हैं? ऑर्बिटल्स बोलते हैं। तो दोबारा देखते हैं, ऑर्बिट क्या होता है? जहाँ पे इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करते हैं उन्हें क्या बोलते हैं? ऑर्बिट्स बोलते हैं। और जहाँ ऑर्बिटल किसको बोलते हैं? जहाँ पे इलेक्ट्रॉन को पाए जाने की पॉसिबिलिटी या फिर प्रोबेबिलिटी मैक्सिमम होती है, उसे हम लोग कहते हैं orbitals. Thanks for watching. Video अच्छा लगे तो like and subscribe. Thank you.